Hello everyone, this is Purushottam here and once again welcoming you to Genius Academics. आज हम Carbon And Its Compounds को ही कंटिन्यू करने वाले हैं और जिन्होंने अब तक हमारे चैनल Genius Academics को सब्सक्राइब नहीं किया है then subscribe now, ताकि वीडियो आते ही आपके फ़ोन पे नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन, जो कि हम कंटिन्यू करने वाले हैं Carbon And Its Compounds को। तो हमने पिछले क्लास में बहुत ही अच्छे तरीके से सीख लिया था कि कोवेलेंट बॉन्ड्स कैसे फॉर्म होते हैं। ओके, हमने स्टेप बाय स्टेप उसको बिल्कुल अच्छे से कवर किया था। आप में से किसी ने वो वीडियो अब तक नहीं देखा है then don't worry, link नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप उधर जाके भी हमारे प्रीवियस वीडियो को चेक कर सकते हैं। तो आज हम उसी चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे जिसमें हम पढ़ेंगे properties of covalent compounds. तो आपको सबसे पहले कोवेलेंट बॉन्ड याद है ना, जहां पे इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहा था। ओके, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एग्जाम्पल भी दे दूं ताकि आप अच्छे से एकदम क्लियर हो जाओ। ओके, जैसे हमारा एक हाइड्रोजन था, ये मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था, एक बार हम जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। हाइड्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? एक इलेक्ट्रॉन, जबकि कितना होना चाहिए? दो इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, तभी तो वो स्टेबल होगा, पर इसके पास तो एक ही इलेक्ट्रॉन है। अब जो दूसरा है, दूसरा हाइड्रोजन होगा उसके पास भी कितना इलेक्ट्रॉन होगा? एक ही इलेक्ट्रॉन होगा। ओके, तो दोनों ही परेशान रहेंगे कि यार कम से कम दो इलेक्ट्रॉन हमारे पास होने चाहिए थे। फिर ये रेड वाला ये ब्लू वाले को बोलेगा कि यार मेरे को तो एक इलेक्ट्रॉन कहीं से चाहिए, तो ये ब्लू वाला बोलेगा सेम टू you, मुझे भी एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो ये दोनों बोलेंगे हम दोनों को ही एक एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो हम एक काम करते हैं, एक इलेक्ट्रॉन तू मेरे साथ शेयर कर, एक इलेक्ट्रॉन मैं तेरे साथ शेयर करता हूँ, इस तरीके से हम दोनों का ही काम हो जाएगा। तो दोनों एग्री हो जाते हैं। ओके, दोनों में डील फाइनल हो जाती है और दोनों अपना एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं। रेड वाला बोलेगा चलो डील हो गई है पक्की, तो चलो शेयर कर लेते हैं जल्दी से। तो रेड वाला जल्दी से एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर लेगा। अब देखो इसके पास कितना इलेक्ट्रॉन हो गया, रेड वाले के पास दो इलेक्ट्रॉन हो गया। ओके, एक इलेक्ट्रॉन तो पहले से ही था इसके पास और एक इलेक्ट्रॉन ब्लू वाले ने दिया, शेयर किया, तो इसके पास दो इलेक्ट्रॉन हो गए, इसका काम हो गया। अब ब्लू वाले, ब्लू वाला भी लेगा क्योंकि डील हुई है, शेयर करेंगे, तो ये ब्लू वाला भी रेड वाले का अपना एक इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा। अब देखो ब्लू वाले के पास कितना इलेक्ट्रॉन हुआ, एक इलेक्ट्रॉन पहले से था और एक इलेक्ट्रॉन रेड वाले का लिया, तो इसका भी दो हो गया। दोनों का काम हो गया, दोनों ने शेयर शेयर करके अपना बहुत ही अच्छे से ड्यूप्लेट कंप्लीट कर लिया। अब दोनों के पास ही दो इलेक्ट्रॉन हो गए और यही तो ये चाहते थे। तो इस तरीके से दोनों ने शेयर किया और एक बॉन्ड बना लिए और इस बॉन्ड को हमने क्या नाम दिया, कोवेलेंट बॉन्ड। अब ऐसे जो बॉन्ड बनते हैं उसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती है जो आपके एग्जाम में भी पूछ लिया जाता है, तो चलिए उसको भी अब हम समझते हैं। Let me raise it.
ओके, इस तरीके से आपको मैंने एक बार रिवाइज भी करवा दिया कि कैसे बॉन्ड बन रहा था। अच्छे से समझना है तो प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको समझा दिया है। चलो अब प्रॉपर्टीज देखते हैं। तो सबसे पहले इनका जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होगा वो कम होगा। जैसे कि हाइड्रोजन और हाइड्रोजन है तो उनके बीच में उतना ज्यादा बॉन्ड स्ट्रांग नहीं होगा क्योंकि इनके बीच में बहुत ही कम फोर्स लग रहा है। ओके, ये ज्यादा जोर से एक दूसरे को पकड़े हुए नहीं है, जिसकी वजह से इनका जो फोर्स लग रहा है वो बहुत ही कम है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस। अब देखो फोर्स कम लग रहा है, इसका मतलब आप थोड़ा सा भी हिट दोगे तो वो क्या हो जाएंगे, मेल्ट हो जाएंगे, दोनों एक दूसरे से अलग हो जाएंगे। तो इसी से हमारा दूसरा पॉइंट आ जाएगा कि इनकी वजह से क्या होता है, इनका low melting point and boiling point होता है। इनका इनका मेल्टिंग पॉइंट भी बहुत कम होता है। इसका रीजन क्या है, इनके बीच में फोर्स बहुत ही कम लग रहा है, थोड़ा सा भी हिट दोगे ना तो ये तुरंत पिघल जाएंगे, मेल्ट हो जाएंगे। तो ठीक है, ये दोनों ही पॉइंट इंटरकनेक्टेड हैं, आप समझ सकते हो। फिर बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट है वो कुछ इस तरीके से समझो, अभी इधर ध्यान दो कि जहां भी हमारा इलेक्ट्रॉन, जहां पे भी हमारा फ्री इलेक्ट्रॉन होता है, ओके, फ्री इलेक्ट्रॉन होता है, वहां पर क्या फ्लो करता है, वहां पे करंट फ्लो कर सकता है। पर जहां पे फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होगा वहां पे करंट फ्लो करेगा क्या, करंट भी फ्लो नहीं करता। करंट वहीं फ्लो करेगा जहां पे इलेक्ट्रॉन फ्री इलेक्ट्रॉन होगा। ओके, तो इधर देखो जो भी कोवेलेंट कंपाउंड्स होते हैं, जैसे कि हाइड्रोजन और हाइड्रोजन थे, तो इनके बीच में क्या हुआ, कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन था ही नहीं, सब शेयर हो गए। ओके, तो इनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन बचा ही नहीं है, तो इधर क्या करंट फ्लो होगा, करंट फ्लो नहीं होगा। तो ये भी इनकी एक प्रॉपर्टी है कि इनके, इनसे भले कितना भी करंट पास करो ये पास ही नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये bad conductor of electricity, okay, ये बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं। तो इस तरीके से हमें ये ध्यान में रखना है। अब चलिए आगे का देखते हैं। अब आता है हमारा एलोट्रॉप ऑफ कार्बन। अब आप सोचोगे ये एलोट्रॉप क्या है, ओके, ये भारी भड़कम सा शब्द सुन के आपको लगेगा यार ये एलोट्रॉप क्या वर्ड आ गया। तो सिंपल है, मैंने आपको बताया था कि कार्बन क्या है, वो बहुत डिफरेंट डिफरेंट चीजों के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। जैसे कि हमारी बॉडी है तो हमारे बॉडी में भी कार्बन प्रेजेंट है। जो डायमंड है, ओके, आपको पता है ना डायमंड, डायमंड तो सबको ही पता है। तो डायमंड भी किससे बना हुआ है, हमारा कार्बन से ही बना हुआ है। जो आप पेंसिल से लिखते हो उसमें भी क्या प्रेजेंट है, कार्बन प्रेजेंट है। ओके, पेंसिल की जो चोंच होती है, ओके, पेंसिल का जो लीड होता है उसमें क्या प्रेजेंट होता है, उसमें प्रेजेंट होता है ग्रेफाइट। और ग्रेफाइट क्या है, कार्बन का एक एलोट्रॉप है। तो एलोट्रॉप मतलब बिल्कुल सिंपल है कि जो हमारा कार्बन है वो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। कार्बन सिर्फ एक ही फॉर्म में नहीं रहेगा कि हाँ हमने बोल दिया ये कार्बन है बस, कार्बन सिर्फ एक चीज में नहीं है, कार्बन के बहुत सारे फॉर्म हैं। ओके, और उसी को हम बोलते हैं एलोट्रॉप। समझ में आया? जैसे कि डायमंड है, तो डायमंड क्या है, डायमंड एक कार्बन का फॉर्म है, तो इसको हम बोलेंगे कि डायमंड क्या है, हमारा एलोट्रॉप ऑफ कार्बन है।
जैसे हमारा graphite है, जो कि मैंने आपको बताया हमारा पेंसिल होता है उसके लीड में प्रेजेंट होता है, ओके, उसकी चोंच में प्रेजेंट होता है। तो वो भी क्या है, वो भी एक एलोट्रॉप ऑफ carbon है, यानी कि carbon का ही एक फॉर्म है, ओके। और जो फुलरीन होता है, ओके, ये फुलरीन भी न्यू वर्ड है, पर ये भी क्या है, एक एलोट्रॉप ऑफ carbon है। तो इस तरीके से हमारा carbon डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, ओके, और उसको ही हम क्या बोलते हैं, एलोट्रॉप बोलते हैं कि ये हमारा carbon का एलोट्रॉप है। समझ में आ गया? ये भले सुनने में आपको लगेगा यार हमने फर्स्ट टाइम सुना है एलोट्रॉप, ये क्या है, तो सिंपल है, जो भी हमारा carbon है वो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, जिसे हम एलोट्रॉप बोलते हैं। आ गया समझ में? अब चलो आगे बढ़ते हैं। अब आइए diamond के बारे में जानते हैं। तो diamond जो है उसके बारे में मैंने आपको एक बात बताई थी, क्या, कि diamond जो है हमारा वो carbon से ही बना हुआ है। तो जो हमारा diamond है वो एक एलोट्रॉप ऑफ carbon है। Diamond is an allotrope of carbon, ये मैंने आपको पिछले स्लाइड में बताया, ओके। और जो diamond है वो सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस है, ये आपको वन मार्क्स के लिए ध्यान में रखना है, आपके एग्जाम में भी ये क्वेश्चन आ सकता है, ओके। तो जो हमारा diamond है वो सबसे हार्ड सब्सटेंस है। और जो diamond होता है उसका मेल्टिंग पॉइंट कैसा होता है, कम होता है या ज्यादा होता है? तो diamond का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो बहुत ही ज्यादा होता है, okay. It has very high melting point and boiling point, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। अब देखो, अब carbon इतना ज्यादा हार्ड कैसे है, ओके, ये इतना ज्यादा रिजिड कैसे है, रिजिड यानी कि इतना ज्यादा सख्त, ओके। तो जो हमारा carbon, जो हमारा diamond है वो किससे बना हुआ है, carbon से बना हुआ है। ये आपको जो रेड रेड दिख रहा है ना ये डायग्राम में, ये क्या है, ये हमारा carbon है, ओके। तो एक carbon कितने carbon से जुड़ा हुआ है, चार carbon से, वन टू थ्री फोर। ये आपको दिख रहा है ना, इसने एक कोवेलेंट बॉन्ड बनाया है। एक carbon जो है इधर से इसके साथ जुड़ा है, ओके, इधर से इसके साथ जुड़ा है, दो carbon, तीन carbon, चार carbon. तो आपको दिख रहा है एक carbon कैसे चारों carbon से जुड़ा हुआ है, जिसकी वजह से एक थ्री डायमेंशनल शेप बना लेता है, ओके, थ्री डी, ओके, जिसकी वजह से बहुत ही ज्यादा रिजिड होता है। अब देखो ये जो carbon है ये भी किससे जुड़ा होगा, ये और चार carbon से जुड़ा होगा, ओके। ये carbon को देखो तो एक carbon ये रहा, वन टू थ्री फोर, तो ऐसे ये बाकी चार carbon से जुड़ा होगा। ऐसे हर एक carbon जो है वो हर चार carbon से जुड़ा होगा। तो आप समझ सकते हो कितना ज्यादा रिजिड स्ट्रक्चर बन जाएगा। इसलिए जो हमारा carbon होता है वो बहुत ज्यादा सख्त होता है, ओके। अब इसकी diamond की कुछ और प्रॉपर्टीज जानते हैं। अब जो carbon होता है वो कैसा होता है, वो थ्री डी होता है, ओके। diamond को आपने देखा है ना, वो थ्री डी होता है। तो वो क्यों थ्री डी होता है, क्योंकि उसमें कोवेलेंट बॉन्ड प्रेजेंट होता है, ओके। ये हमारा थ्री डायमेंशनल नेटवर्क होता है जिसमें हमारे कोवेलेंट बॉन्ड्स प्रेजेंट होते हैं। अब देखो मैं कैसे बताता हूँ। ये जो हमारा एक carbon है वो कितने carbon से बॉन्ड बनाएगा, और चार carbon से बॉन्ड बनाएगा। तो एक, दो, दो Carbon, तीन Carbon, चार Carbon. ओके, तो ऐसे देखो ये डायग्राम में भी ये एक Carbon है, ये कितने Carbon से जुड़ा हुआ है और चार Carbon से जुड़ा हुआ है। One carbon, two carbon, three carbon, four carbon. तो आप देख रहे हो कैसे हर एक Carbon जो है वो चार चार Carbon से जुड़ा हुआ है। तो ये एक बहुत ही थ्री डी शेप बना लेता है। ओके, एक रिजिड थ्री डी शेप बना लेता है। क्यों? क्योंकि ये एक Carbon हमारा कोवेलेंट बॉन्ड बना रहा है बाकी Carbon के साथ। और ये जो होता है हमारा वो कैसा होता है, बहुत ही हार्ड इन नेचर होता है। ये मैंने आपको बता दिया, Carbon हमारा सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस होता है। तो ये कैसा है, बहुत ही हार्ड होता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट, इसका जो, अ, मेल्टिंग पॉइंट होता है वो बहुत ही ज्यादा होता है। ओके, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। फिर ये जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो बहुत ही पास पास में जुड़े हुए होते हैं, जिसकी वजह से इसकी जो डेंसिटी होती है वो बहुत ही ज्यादा होती है, क्योंकि ये मॉलिक्यूल्स जो है ना वो बहुत ही पास पास में जुड़े हुए होंगे, तो इसका जो डेंसिटी होता है वो बहुत ही ज्यादा इंक्रीज हो जाता है। Since there is no free carbon atom, the diamond does not conduct electricity. अब इधर भी वही बात आ गई, जो हमारा Carbon है उसमें आपको एक भी फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं दिखेगा। जैसे एक हमारा Carbon है तो वो चार Carbon के साथ अपना इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहा है, तो इसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन है, फ्री इलेक्ट्रॉन तो बचा ही नहीं, तो इधर इलेक्ट्रिसिटी पास होगा, इधर इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होगा। क्यों नहीं पास होगा? क्योंकि मैंने आपको बताया था इलेक्ट्रिसिटी वहीं पे पास होता है जहां पे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, और जहां पे फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होगा वहां पे क-, इलेक्ट्रिसिटी भी पास नहीं होगी। तो Carbon में हमने देखा कि इधर जो diamond है उसके अंदर एक भी Carbon का इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं है, जिसकी वजह से ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करेगा। Diamond is a poor conductor of electricity. चलिए अब और आगे की बातें जानते हैं। अब diamond के बाद हमारा नेक्स्ट एलोट्रॉप ऑफ Carbon है graphite. ओके, तो graphite में भी हमारा Carbon प्रेजेंट होता है, और Carbon कैसा शेप बनाता है, हेक्सागोनल रिंग बनाता है। ये देखो, ये आपको दिख रहा है, ये क्या है, हेक्सागोनल रिंग है, यानी कि इसके छह साइड है। ओके, तो ये Carbon मिलके ऐसा बना रहा है, देखो कैसे, ये एक Carbon है, ओके, ये दूसरे Carbon से ऐसे जुड़ेगा, ओके, ऐसे Carbon से जुड़ेगा, और ये Carbon भी एक और Carbon से जुड़ेगा, ओके, फिर ये Carbon भी एक और Carbon से जुड़ेगा, ऐसे करके ये टोटल छह साइड वाला शेप बना लेता है, जो मैंने इधर भी आपको शो किया है। ओके, इस तरीके से, तो one two three फोर फाइव सिक्स, छह साइड हो गए इसके। तो ये क्या बना रहा है, छह साइड वाला शेप बना रहा है, जिसे हम बोलते हैं हेक्सागोनल रिंग। और एक Carbon कितने Carbon से जुड़ा हुआ है, तीन Carbon से। ये देखो इधर ये जो ब्लैक ब्लैक आपको डॉट दिख रहा है ना ये फिगर में, वो क्या है हमारा, वो Carbon है। ये देखो एक Carbon से जुड़ा ये रहा, ये रहा दूसरा Carbon, और तीसरा Carbon कहाँ है, ये रहा नीचे, आपको नीचे दिख रहा है, ये तीसरा Carbon है। तो एक Carbon जो है वो तीन Carbon से जुड़ा हुआ है। जैसे कि diamond में एक Carbon कितने Carbon से जुड़ा था, चार Carbon से, पर इधर एक Carbon जो है वो तीन Carbon से जुड़ा हुआ है, वन टू थ्री। ओके, इस तरीके से ये तीन Carbon से जुड़ा हुआ है। अब देखो ये लेयर की तरह आपको दिख रहा है, ये पहला लेयर, ये रहा दूसरा लेयर। तो हाँ, ये ऐसा ही होता है। जो आप पेंसिल से कभी भी आप लिखते हो तो कैसा होता है, पेंसिल की एक लेयर आपके पेज पे आ जाती है। तो वो क्या होता है, वो लेयर बाय लेयर होता है। कभी भी आप diamond से लिखने की कोशिश करना, diamond को कितना भी घिस लो वो आपके पेज पे कभी भी नहीं उतरेगा। पर वही आप graphite को लेके, पेंसिल को लेके थोड़ा सा भी ऐसे करोगे ना तो उसकी एक लेयर आपके पेज पे आ जाती है। ठीक है, तो इसलिए हम बोलते हैं कि जो हमारा graphite होता है उसमें जो Carbon होता है वो कैसा होता है, लेयर बाय लेयर होता है। और ये देखो इसके बीच में फोर्स बहुत ही कम है, तभी ना आप हल्के से भी लिखते हो तो तुरंत लिखा जाता है। क्यों? क्योंकि इसके जो ये एक लेयर जो है और दूसरे लेयर के बीच में बहुत ही कम फोर्स लग रहा है, और इस फोर्स का नाम क्या है, van der Waals force of attraction, जो कि बहुत ही वीकेस्ट फोर्स आप समझ सकते हो। ओके, जिसकी वजह से आप कुछ भी लिखते हो पेज पे तो बहुत ही इजीली आप लिख पाते हो graphite की मदद से। तो इस तरीके से graphite के अंदर layer by layer carbon present होता है। ओके, अब जानते हैं इसकी कुछ प्रॉपर्टीज, graphite की प्रॉपर्टीज। तो जो graphite होता है उसका कलर कैसा होता है, ग्रेइश ब्लैक होता है। आप अपनी पेंसिल को ही देख लो, उसमें जो लिड प्रेजेंट होता है वो कैसे कलर का होता है, ब्लैक कलर का होता है, ग्रेइश टाइप होता है। ओके, और ये जो है ओपेक सब्सटेंस है। ओपेक सब्सटेंस यानी कि इससे आप लाइट को पास करोगे तो लाइट पास नहीं होगी। ओके, और ये जो होता है ये diamond से बहुत ही हल्का होता है graphite, सबको पता है। ओके, और ये स्मूथ भी होता है और स्लिपरी टू टच होता है, यानी कि graphite को जब आप पाउडर के फॉर्म में लोगे तो वो कैसा होगा, वो बहुत ही स्लिपरी होगा। उसको हम लुब्रिकेंट की तरह भी यूज करते हैं। जैसे जो भी मशीन की फैक्ट्रीज होती है उसमें हम इसको graphite को यूज करते हैं लुब्रिकेंट की तरह। लुब्रिकेंट यानी कि फ्रिक्शन को कम करने के लिए हम इसको यूज करते हैं, क्योंकि ये बहुत ही स्लिपरी है तो ये जो है फ्रिक्शन को कम कर देता है। अब ये जो है ये हमारा गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। अब मैंने आपको एक बात बताई थी, इलेक्ट्रिसिटी वहीं पे पास होगा जहां पे फ्री इलेक्ट्रॉन होगा। ओके, जहां पे फ्री इलेक्ट्रॉन होगा, मतलब कि graphite में हमारा फ्री इलेक्ट्रॉन है, है। मैं आपको दिखाता हूं कैसे। ये एक Carbon था, ओके, ये Carbon कितने Carbon से जुड़ा हुआ था, मैंने आपको अभी बताया, तीन Carbon से। एक Carbon, दो Carbon, तीन Carbon. ओके, इस तरीके से तीन Carbon से जुड़ा हुआ था। अब इस, ये इसके पास चार इलेक्ट्रॉन होता है, तो तीन के साथ ही जुड़ा है, तीन के साथ ही इसने बॉन्ड बनाया, इसका एक इलेक्ट्रॉन फ्री है। अब देखो फ्री इलेक्ट्रॉन है तो इधर इलेक्ट्रिसिटी बहुत इजीली पास कर जाएगी, इसलिए कभी भी पेंसिल को सॉकेट में नहीं लगाना चाहिए क्योंकि वो इलेक्ट्रिसिटी पास करती है और आपको शॉक लग सकता है। इसलिए, इसलिए हमें कभी भी सॉकेट में पेंसिल को कभी भी प्लग नहीं करना चाहिए क्योंकि वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। पर वो हीट को कंडक्ट करता है क्या? नहीं, वो हीट के लिए बैड कंडक्टर है, पर करंट के लिए वो गुड कंडक्टर है। ओके, तो ये थे हमारे graphite के पॉइंट्स। अब नेक्स्ट एलोट्रॉप हमारा आता है फुलरीन। तो फुलरीन के बारे में अभी ज्यादा कुछ रिसर्च हुआ नहीं है, तो आपके जितना NCERT में दिया हुआ है उतना हम स्टडी कर लेंगे। तो ये जो फुलरीन के अंदर जो Carbon होता है, ये देखिए, ये आपको जो गोल गोल दिख रहा है ये क्या है? Carbon है ये। तो हर Carbon एक दूसरे के साथ अटैच है और ये जब पूरा आप देख रहे हो तो ये आपको कैसा दिख रहा है? बिल्कुल फुटबॉल की तरह दिख रहा है। फुटबॉल आपने देखा ना, बिल्कुल ऐसा ही दिखता है फुलरीन की तरह। तो ये बिल्कुल फुटबॉल शेप का होता है और इसमें कितने Carbon होते हैं? टोटल 60 Carbon होते हैं इसके अंदर। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि इसमें 60 कार्बन्स होते हैं और ये जो है ये फुटबॉल की शेप की तरह दिखता है। ओके, अब चलिए आगे देखते हैं। अब हम Carbon के नेचर के बारे में जानेंगे। तो आप देख रहे हो हमारे अंदर भी Carbon प्रेजेंट है, जो diamond इतना महँगा diamond होता है उसमें भी Carbon प्रेजेंट है, जो आपकी लकड़ियाँ होती है वुड होते हैं उसमें भी Carbon प्रेजेंट है, आप जो खाना खाते हो उसमें भी Carbon प्रेजेंट है। तो इस तरीके से आपके आसपास पूरा Carbon जो है वो भरा पड़ा है। ओके, तो Carbon हर जगह प्रेजेंट है। तो ऐसी क्या खास बात है Carbon की जो कि उसे इतना ज्यादा वर्सेटाइल बनाता है? वर्सेटाइल यानी कि Carbon से बनने वाले कंपाउंड बहुत ही ज्यादा हैं। ओके, इसको आप अगर वर्ल्ड के दूसरे बने हुए एलिमेंट्स के कंपाउंड से कंपेयर करोगे फिर भी जो है Carbon का, अ, कंपाउंड सबसे ज्यादा है। तो इससे हमें पता चल रहा है कि Carbon कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। तो ये सबसे पहले देखो इसकी प्रॉपर्टी क्या है, ये क्या है? टेट्रावेलेंट है। टेट्रावेलेंट यानी कि देखो इसकी वैलेंसी कितनी होती है, इसकी वैलेंसी 4 होती है और ये कैपेबल होता है कि अपनी चारों वैलेंसी, चारों इलेक्ट्रॉन को शेयर करके दूसरे इलेक्ट्रॉन के साथ बॉन्ड बना सकता है, दूसरे एलिमेंट्स के साथ। ओके, जैसे कि आप नीचे देख सकते हो ये रहा Carbon, इसने क्या किया, अपने चारों इलेक्ट्रॉन को शेयर किया ओके हाइड्रोजन के साथ। इसके पास Carbon ऐसे होता है। ओके, इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं आउटर मोस्ट सेल में? 4 इलेक्ट्रॉन होते हैं। हमने देखे ना Carbon का एटॉमिक नंबर क्या होता है, 6 होता है। तो इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, टू कॉमा फोर, ओके 4 होगा। इसके आउटर मोस्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन है, 4 इलेक्ट्रॉन है। तो चलो 4 ड्रॉ कर दो, 1 2 3 फोर, ओके, इस तरीके से होता है। और चारों तरफ से अगर हाइड्रोजन आएंगे, इधर से आएगा हाइड्रोजन, ऊपर से हाइड्रोजन आएगा, ओके, चारों तरफ से इसको हाइड्रोजन से घेर दो, ओके, ये रहा हाइड्रोजन, इधर भी हाइड्रोजन, ओके, तो ये चारों हाइड्रोजन के साथ अपनी बॉन्ड बना लेगा। इतना ज्यादा ये, मतलब कि समझ लो ये कितना ज्यादा कैपेबल है। अब देखो ये जो कार, ये हाइड्रोजन है, इसको अपना दो इलेक्ट्रॉन कंप्लीट करना है, तो ये इसके साथ अपना एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर लेगा, ओके। फिर ये हाइड्रोजन को भी दो कंप्लीट करना है, तो ये भी इसके साथ शेयर कर लेगा। सिमिलरली ये हाइड्रोजन भी दो इलेक्ट्रॉन बना लेगा अपना। ऐसे करके इसने चारों के साथ बना रहा है। अब हाइड, अब ये Carbon शांत थोड़ी ना बैठेगा, वो सबको एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहा है, तो ये उनका भी शेयर करेगा, तो Carbon भी इनका एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर लेगा, ओके। और Carbon का भी अट्ठा कंप्लीट हो जाएगा, एट इलेक्ट्रॉन्स कंप्लीट हो जाएंगे, इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा, ओके। तो इस तरीके से हम देख रहे हैं कि Carbon क्या कर रहा है, वो और चार इलेक्ट्रॉन एलिमेंट्स के साथ अपना इलेक्ट्रॉन शेयर करके बॉन्ड बना ले रहा है। तो ये क्या हो गई, इसको हम क्या बोलेंगे, tetravalency of carbon, ओके। इसकी चार वैलेंसी है जिसकी मदद से ये चार एलिमेंट्स के साथ बॉन्ड बना ले रहा है, तो ये इसको खास बना रही है। अब और बात देखते हैं इसकी नेचर में क्या है। इसकी नेक्स्ट प्रॉपर्टी है catenation. Catenation यानी कि Carbon क्या करता है, Carbon अपने ही जैसे दिखने वाले Carbon के साथ एक लंबी सी चेन बना लेता है, कभी एक रिंग बना लेता है, कभी ब्रांच्ड रिंग बना लेता है। तो इस तरीके से क्या हो रहा है, Carbon अपने ही जैसे Carbon के साथ क्या हो रहा है, जुड़ जा रहा है, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा लंबी चेन बना सकता है और यही इसको खास बनाती है, okay, catenation property. The property of self linking of carbon atoms, जो मैंने आपको बताया Carbon अपने ही एटम्स के साथ जुड़ जाता है और एक लंबी सी चेन बना लेता है। जैसे कि ये आप देख रहे हो, ये देखो Carbon ने कितनी लंबी चेन बना ली, ओके। इधर भी आप देख सकते हो Carbon ऐसे, ओके, ये लंबी चेन और ये रहा ब्रांच, ब्रांच यानी कि टहनी की तरह आपको दिख रही है ना ये, तो इसने ब्रांच भी बना लिया। इधर भी देखो Carbon ब्रांच बना रहा है, ये रहा चेन। तो ये क्या हो रहा है, Carbon एक लंबी सी चेन बना ले रहा है, जिसको हम क्या बोलते हैं, catenation प्रॉपर्टी। समझ में आ गया? चलो नेक्स्ट देखते हैं। जो नेक्स्ट सेशन है हमारा वो हम इसमें इसको ही कंटिन्यू करेंगे, Carbon And Its Compounds को। अभी इसमें अभी और हमें बहुत सी इंपॉर्टेंट सी बातें जाननी है जो हम नेक्स्ट सेशन में बहुत ही अच्छे से कवर करने वाले हैं। तो नेक्स्ट वीडियो आप तक टाइम से पहुंच जानी चाहिए ताकि आप Carbon And Its Compounds में फुल मार्क्स स्कोर कर सको, ओके। तो अभी कर लो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि वीडियो आते ही आपके फोन पे नोटिफिकेशन आ जाए और आप अपने Carbon And Its Compound chapter को बहुत ही इजीली बहुत ही अच्छे तरीके से समझ लो और एग्जाम में आया हुआ हर एक क्वेश्चन अच्छे से अटेंड करके आओ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में Carbon And Its Compounds के साथ। Take care and bye bye.